शरद पवार और उनकी पार्टी NCP के कई बार हिंदू विरोधी एजेंडे लोगों के बीच में जगजाहिर हो चुके हैं। वो बात अलग है कि उन्होंने uddhav thackeray के साथ में गठजोड़ करके खुद को हिंदू धर्म का सबसे बड़ा रक्षक मानने लगे थे, लेकिन कई मौकों पर देखा गया है कि NCP ऐसा कोई भी मौका नहीं छोड़ती है जब हिंदुत्व पर कुठाराघात न करे। अब एक बार फिर से दोस्तों शरद पवार के नेता ने बहुत ही घटिया हरकत की है, जिसकी वजह से शरद पवार से लेकर के NCP के तमाम नेताओं को जमकर के लताड़ा जा रहा है। bjp ने सीधे तौर पर पवार के खिलाफ में मोर्चा खोल दिया है। शरद पवार के इस नेता की नीच हरकत की वजह से अब उन्हें जनता के गुस्से का दंश झेलना पड़ रहा है। पवार के नेता ने ऐसा क्या कर दिया है जिसकी वजह से बवाल मचा हुआ है, इस पर हम सिलसिलेवार तरीके से चर्चा करेंगे। लेकिन रिपोर्ट में आगे बढ़ें उससे पहले आपसे आग्रह है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें। शरद पवार के नेताओं ने बयानबाजी और विवाद खड़ा करने में दोस्तों uddhav thackeray के लाडले sanjay raut को भी पछाड़ दिया है। दरअसल शरद पवार के कद्दावर नेता छगन भुजबल ने हिंदू देवी देवताओं पर विवादित टिप्पणी कर महाराष्ट्र में नया राजनीतिक संग्राम छेड़ दिया है। तमाम राजनीतिक मंचों का इस्तेमाल करके हिंदू देवी देवताओं के ऊपर जो घटिया बयानबाजी की गई है उससे भारतीय जनता पार्टी बहुत ही ज़्यादा गुस्सा दिखाई दे रही है। NCP नेता छगन भुजबल ने मां सरस्वती को लेकर के विवादित बयान दिया है। छगन भुजबल ने स्कूलों में मां सरस्वती की फोटो लगाने और पूजा करने पर सवाल खड़ा करते हुए कहा कि मां शारदा और सरस्वती ने मात्र तीन फीसदी लोगों को ही शिक्षा दी है। उनके इस बयान पर भाजपा ने सवाल उठाए हैं। दरअसल छगन भुजबल यशवंतराव चव्हाण सेंटर में आयोजित एक कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे। इस कार्यक्रम में उन्होंने कहा कि स्कूलों में मां सरस्वती और शारदा माता की तस्वीरें लगाई जाती हैं जिन्हें हमने कभी देखा ही नहीं और ना ही उन्होंने कुछ पढ़ाया। उन्होंने कहा कि मां सरस्वती ने अगर पढ़ाया भी होगा तो सिर्फ तीन प्रतिशत आरएसएस के लोगों को ही शिक्षा दी होगी, हमें शिक्षा से दूर रखा। उन्होंने आगे कहा कि स्कूलों से मां सरस्वती की तस्वीरें हटा देनी चाहिए, उनकी पूजा क्यों करनी है। स्कूलों में सिर्फ सावित्रीबाई फूले, महात्मा ज्योतिबा फूले, भीमराव अंबेडकर, छत्रपति शाहू महाराज और कर्मवीर भाऊ राव पाटिल की तस्वीरें लगाई जानी चाहिए और माता सरस्वती की तस्वीरों को तुरंत स्कूल से हटा देना चाहिए। इन हस्तियों की वजह से हमें शिक्षा और अधिकार मिले हैं, इसलिए इनकी पूजा करनी चाहिए। ये आपके देवता हैं, उनके विचारों की पूजा होनी चाहिए, यानी कि माँ सरस्वती की नहीं बल्कि अंबेडकर और जो तमाम उन्होंने लोगों के नाम लिए हैं सिर्फ उनकी पूजा होनी चाहिए। और उन्होंने कहा कि बाद में जो होगा देखा जाएगा। छगन भुजबल के इस बयान को लेकर के दोस्तों भारतीय जनता पार्टी हमलावर दिखाई दे रही है। bjp विधायक राम कदम ने इस बयान पर छगन भुजबल से माफी मांगने के लिए कहा है। राम कदम ने कहा कि अभी छगन भुजबल ने स्कूलों में देवी देवताओं की तस्वीरें हटाने की बात कही है, आगे जाकर वो कह सकते हैं कि मंदिरों की भी क्या जरूरत है। उन्होंने कहा कि भुजबल के देवी देवताओं ने देवी देवताओं का उन्होंने सीधे तौर पर अपमान किया है, इसलिए उन्हें देश की जनता से माफी मांगनी चाहिए। राम कदम ने आगे कहा कि जब चुनाव का समय आता है तो यही नेता सिर्फ और सिर्फ वोट बटोरने के लिए हिंदू देवी देवताओं के मंदिरों में माथा टे, टेकने का दरअसल ढोंग और नाटक करते हुए दिखाई देते हैं और अब कह रहे हैं कि देवी देवताओं की तस्वीरों की क्या ज़रूरत है, उन्हें हटा दिया जाए। bjp नेता ने स्पष्ट किया कि सभी महापुरुषों के लिए हमारे मन में सम्मान है, लेकिन इस तरीके से देवी देवताओं का अपमान नहीं सहा जा सकता। गौरतलब है कि एक समय छगन भुजबल शिवसेना के फायर ब्रांड नेता माने जाते थे। उस दौरान वो हिंदुत्व के मुद्दे पर जमकर बयानबाजी करते थे। हालांकि बाद में तत्कालीन शिवसेना सुप्रीमो बाला साहेब ठाकरे से अनबन के बाद उन्होंने शरद पवार से हाथ मिला लिया और NCP में शामिल हो गए। uddhav thackeray की सरकार में भी उन्हें मंत्री बनाया गया था। तो छगन भुजबल की तरफ से जो ये दरअसल बयान दिया गया है उसकी वजह से पूरे के पूरे महाराष्ट्र से लेकर के देश के तमाम राज्यों में लगातार उन्हें जमकर लताड़ा जा रहा है। और एक समय पे वो बाला साहेब ठाकरे के दौर में शिवसेना के फायर ब्रांड नेता माने जाते थे। उस समय उनकी फायर बाला साहेब ठाकरे से अनबन हुई और उसके बाद में उन्होंने शरद पवार की पार्टी ज्वाइन कर ली। तो इसे लेकर भी बहुत सारा विवाद खड़ा हुआ था कि जब से शिवसेना को उन्होंने त्यागा था, बाला साहेब ठाकरे का साथ छोड़ा था, उसी समय हिंदुत्व के दरअसल तमाम मुद्दों को और हिंदुत्व के जो अपने आप को रक्षक बताते थे वो सारी की सारी जिम्मेदारियां छोड़ करके तभी वो पवार के खेमे में आए थे। तो पवार के खेमे में आकर के जाहिर तौर पर वो इस तरीके की बयानबाजी देंगे, इससे जो है चौंकने वाला ज़्यादा नहीं है। लेकिन शरद पवार के नेताओं ने जिस तरीके से हिंदुत्व के मुद्दे को लेकर के हिंदूवादी संगठनों के ऊपर कहीं ना कहीं जो कुठाराघात किया है वो अब पूरे देश की जनता के सामने आ चुका है। और छगन भुजबल के इस स्टेटमेंट को लेकर के लगातार बवाल मचा हुआ है, जहां एक तरफ छगन भुजबल इस बात पर अड़े हुए हैं कि वो देश की जनता से माफी नहीं मांगेंगे, तो दूसरी तरफ सोशल मीडिया के तमाम प्लेटफॉर्म पर छगन भुजबल के इस स्टेटमेंट को लेकर के जमकर के विरोध किया जा रहा है और उन्हें नसीहतें दी जा रही हैं, उनके खिलाफ एक्शन की मांग की जा रही है कि जिस तरीके से उन्होंने एक पर्टिकुलर रिलीजन को लेकर के जो टीका टिप्पणी की है उससे कहीं ना कहीं लोगों की भावनाओं को आहत पहुंची है। लिहाजा छगन भुजबल के खिलाफ में महाराष्ट्र की सरकार को बड़ा एक्शन लेना चाहिए। इसे लेकर के भारतीय जनता पार्टी के नेता लगातार मोर्चा खोले हुए हैं, शरद पवार को कटघरे में खड़े कर रहे हैं। उनका कहना है कि शिवसेना के साथ में गठबंधन करके शरद पवार ने पहले ही शिवसेना को कहीं ना कहीं हिंदूवादी विचारधारा से दूर कर दिया, बाला साहेब ठाकरे के विचारों को रौंदने का काम किया और अब उनके नेता जिस तरीके से ये स्टेटमेंट उन्होंने दिया है वो सीधे तौर पर दिखाता है कि जो पालघर में लिंचिंग हुई थी उसको कहीं ना कहीं पॉलिटिसाइज करके किस तरीके से तमाम जो हत्यारे थे उनको बचाने की कोशिश की गई थी, क्योंकि वहाँ पर हिंदूवादी एजेंडा था, तो इसलिए उस एजेंडे पर उसे दरअसल दबाने के लिए, उसे छिपाने के लिए ये सारा का सारा घटनाक्रम हुआ था, जहां पर आज भी हत्यारे खुले घूम रहे हैं। और छगन भुजबल का ये स्टेटमेंट कहीं ना कहीं इस बात की तस्दीक करता है कि जब भी महाराष्ट्र में कोई भी ऐसा एजेंडा निकल करके सामने आएगा और राजनीतिक मंचों का इस्तेमाल करके इस तरीके की हरकत की जाएगी। शरद पवार को जमकर घेरा जा रहा है, उन्हें कटघरे में खड़ा किया गया और कहा जा रहा है कि आपके नेता की तरफ से जो टीका और टिप्पणी की गई है इस पर आपका क्या कहना है। लेकिन जो शरद पवार हैं वो लगातार मौन साधे हुए हैं। शरद पवार कुछ भी बोलने के लिए तैयार नहीं है। उनके नेता ने जो ये टिप्पणी की है इस पर उन्होंने पूरी तरीके से चुप्पी साध रखी है। मीडिया हाउसेस तमाम दरअसल इस स्टोरी को लेकर के फॉलोअप करने की कोशिश कर रहे हैं, शरद पवार से एक टिप्पणी लेने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन शरद पवार बिल्कुल चुपचाप बैठे हैं। ठीक उसी तरह जब sanjay raut गिरफ्तार हुए थे तो वो बिल्कुल चुपचाप बैठ गए थे और इस मुद्दे पर भी उन्होंने पूरी तरीके से चुप्पी साध रखी है। लेकिन bjp ने शरद पवार को लगातार उन्हें घेर रही है और कह रही है कि जिस तरीके से ये टिप्पणी की गई है, जो हिंदुत्व की भावनाओं को आहत करने की कोशिश की गई है, ये पूरी तरीके से निंदनीय और बहुत ही ज़्यादा दुखदपूर्ण है। लेकिन ये देखिए कि bjp की तरफ से लगातार मांग की जा रही है कि छगन भुजबल को माफ़ी मांगनी चाहिए, लेकिन पवार साहब के नेता इतने ज़्यादा घमंड में चूर हो चुके हैं कि उन्हें अपने द्वारा की गई टीका टिप्पणी पर जो है वो उस पर माफ़ी भी मांगते नहीं हुए दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि इन तमाम लोगों का कंपैरिजन जिस तरीके से उन्होंने सरस्वती देवी से किया है, और सबसे हैरत की बात यह है कि उनका ये मानना है कि सरस्वती देवी ने सिर्फ तीन फीसदी लोगों को ही शिक्षा प्रदान की है, यानी कि आरएसएस का उन्होंने जिक्र किया कि आरएसएस के लोगों को ही सरस्वती देवी ने शिक्षा दी है, हमें तो शिक्षा से दरअसल उन्होंने एक तरीके से दूर रखा, हमें शिक्षित ही नहीं किया। यानी कि अब देवियां भी और देवी देवता दरअसल जो हैं वो भी अब भेदभाव करने लगे हैं छगन भुजबल के हिसाब से। इसलिए उन्होंने कहा कि देवी की तस्वीरों को सीधे तौर पर स्कूल और संस्थानों से हटा देना चाहिए। इस पूरे के पूरे मामले पर आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे बड़े अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद।